दोस्तों, आज हम बनाएँगे हलवाई स्टाइल आलू छोले, जो कि एकदम हलवाई स्टाइल ही होने वाली हैं। और साथ में हम बनाएँगे फूली फूली करारी करारी पूड़ियाँ, जो कि ये जो पूड़ियाँ जो हैं दोस्तों, ये भी एकदम अलग recipe होने वाली है, जो इन छोले आलू के साथ बहुत ही टेस्टी लगती हैं। और ये जो recipe है दोस्तों, आप संडे वाले दिन बनाइएगा। मैंने बोला था दोस्तों अभी कुछ दिन पहले कि मैं हर सैटरडे को संडे के लिए एक ऐसी recipe लेकर आऊँगी जो आप लोग संडे वाले दिन बना सकते हैं और घर पे ही संडे का लुत्फ़ उठा सकते हैं अपनी फैमिली मेम्बर्स के साथ। और इसको बनाना भी आसान है दोस्तों, इसीलिए मैं ये recipe आपके साथ शेयर कर रही हूँ। तो दोस्तों, लार टपकाने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है, recipe को पूरा देखिए और संडे वाले दिन इस recipe को आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो सबसे पहले हमें दोस्तों छोले उबाल लेना है। ये देखिए, मैंने रात में छोले को भिगो दिया था और सुबह हमने दो सीटी लगा के इनको उबाल लिया इस तरीके से। और साथ में मैंने दो आलू भी डाल दिए थे जो कि उबल चुके हैं। तो अब दोस्तों आलूओं को हम छील के रखेंगे और करते हैं हम आगे की तैयारी। तो एक हम बड़ा सा बॉल ले लेते हैं दोस्तों, कोई सा भी बड़ा बर्तन ले लेते हैं हम यहाँ पे। तो सबसे पहले हम आटे की तैयारी करके रखेंगे जिससे कि आटा सेट हो जाएगा। पूड़ियों के लिए दोस्तों हम एक कटोरी आटा ले लेते हैं गेहूँ का। तो इसमें हम एक बड़ा चम्मच सूजी ऐड करेंगे। सूजी इसलिए क्योंकि हम पूड़ियों को एकदम क्रिस्पी बनाने वाले हैं। इसमें हम एक चम्मच हाथ से क्रश करके अजवाइन को ऐड कर देते हैं दोस्तों। और इसमें हम ऐड करेंगे कसूरी मेथी। तो कसूरी मेथी दोस्तों हम थोड़ी सी ज़्यादा ले लेते हैं, हाथ से इस तरीके से क्रश करेंगे उसको भी हम यहाँ पे ऐड कर देते हैं। और एक बड़ा चम्मच इसमें हम कोई सा भी कुकिंग ऑयल को ऐड करेंगे और स्वादानुसार हम यहाँ पे नमक ऐड कर देते हैं। तो अब दोस्तों इनको हमें कर लेना है पहले से अच्छे से मिक्स और इसके बाद थोड़ा-थोड़ा पानी डाल के इसका एक डो तैयार करेंगे और इसको हम एकदम टाइट ही रखेंगे क्योंकि दोस्तों जब भी आप क्रिस्पी पूड़ियाँ बनाना चाहते हैं और फुलाना चाहते हैं तो आटा को हमेशा थोड़ा सा टाइट ही गूंदिएगा पूड़ियों के लिए। तो इसको हम सेट होने के लिए रख देते हैं। तो अब आइए दोस्तों हम बना लेते हैं छोले, आलू छोले। तो इसके लिए हमने एक बर्तन में तेल ऐड करेंगे, एक बड़ा चम्मच, थोड़ा सा ज़्यादा तेल है दोस्तों, आप तेल को अपने अनुसार भी यहाँ पे ऐड कर सकते हैं। तो यहाँ पे हम एक तेज पत्ता ऐड करेंगे और थोड़ा सा जीरा ऐड कर देंगे यहाँ पे। तो इनको हम चटकने देते हैं पहले। और अब इसमें हम कुछ खड़े मसाले ऐड करेंगे। तो दो बड़ी इलायची, दो छोटे-छोटे टुकड़े हमने यहाँ पे दालचीनी के, थोड़ी सी लौंग और काली मिर्च को ऐड किया है दोस्तों। बहुत ही अच्छा फ्लेवर आएगा इसमें। आप इसी तरीके से इसमें खड़े मसाले ज़रूर ऐड कीजिएगा जब भी आप छोले बनाते हैं या फिर आलू छोले बनाते हैं। तो थोड़ी सी हम बारीक कटी हुई यहाँ पे हरी मिर्च को भी ऐड करेंगे।
तो अब दोस्तों इसमें हम बारीक कटा हुआ प्याज ऐड करेंगे। तो प्याज को मैंने चॉपर में चॉप कर लिया एकदम महीन, दो मीडियम साइज़ की प्याज है ये। तो हम यहाँ पे काट के ही प्याज ऐड करेंगे दोस्तों। आप चाहें तो यहाँ पे पीस कर भी कर सकते हैं, लेकिन जब हम इस तरीके से प्याज ऐड करके ये छोले बनाते हैं तो इसकी जो ग्रेवी है वो बहुत ही टेस्टी बनती है, बहुत ही अच्छी लगती है दिखने में भी। तो इसको हम भुनने देते हैं धीमी आंच पे। तो इसमें जो मसाले जाएंगे उस, उसको हम तैयार कर लेते हैं। आइए दोस्तों, तो यहाँ पे हम एक बड़ा बर्तन ले लेते हैं ये। तो सबसे पहले इसमें हम आधा चम्मच हल्दी पाउडर, आधा चम्मच हम इसमें धनिया पाउडर ऐड करेंगे और आधा चम्मच हम यहाँ पे अमचूर पाउडर ऐड करेंगे दोस्तों। और अब इसमें हम आधा चम्मच छोले मसाला ऐड करेंगे दोस्तों। और ये हम कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर ऐड करेंगे अच्छा कलर के लिए, और थोड़ी सी पिसी हुई लाल मिर्च भी ऐड करेंगे दोस्तों। पानी डाल के इनको हम घोल लेंगे। ये जो मसाले जब हम घोल के इसमें ऐड करेंगे दोस्तों तो सारे मसाले के जो फ्लेवर हैं वो बने रहते हैं, जिससे कि हमारे जो छोले हैं वो बहुत ही टेस्टी बनते हैं। मैंने इस तरीके से हलवाइयों को भी करते देखा है दोस्तों, वो अक्सर इसी तरीके से मसाले ऐड करते हैं सब्जियों में, मैंने देखा है। तो इसको हम यहाँ पे ऐड कर देते हैं और थोड़ा सा पानी इसमें और भी डाल देते हैं, जिससे कि हमारे जो मसाले हैं वो सारे मसाले इसमें ऐड हो जाएं। तो ये गया पानी इसमें, और बस अब इसको हमें भून लेना है दोस्तों तब तक जब तक कि ये तेल नहीं छोड़ देता। तो हम चलाते ही उसके भूनेंगे। तो यहाँ पे दोस्तों आप देख सकते हैं ये काफ़ी भुन चुका है, ये देखिए। तो अब इसमें हम ऐड करेंगे टोमेटो प्यूरी दोस्तों, जिसको मैंने पहले से बना के रखा हुआ है। तो हमने यहाँ पे तीन टमाटर लिए थे, उनको पीस लिया है दोस्तों एकदम बारीक बारीक। ये देखिए पेस्ट बना लिया है इसका। तो इसको हम ऐड कर देते हैं यहाँ पे। और अब टमाटर को भी हम इसके साथ तब तक भूनेंगे दोस्तों जब तक कि ये ग्रेवी जो पक नहीं जाती और ये तेल नहीं छोड़ देती, तब तक हमें इसको भूनना है। पानी डाल डाल के हमें अच्छे से इसको भून लेना है दोस्तों इस तरीके से। अब दोस्तों हम क्या करेंगे, इसको हम थोड़ी देर के लिए ढक देते हैं। ढकने से क्या होगा दोस्तों, हमने जो इसमें टमाटर और प्याज ऐड किए थे वो अच्छे से भुनेंगे, तेल छोड़ेंगे, जिससे कि छोले का स्वाद और भी बढ़ेगा। तो ढक के हम इसको दो तीन मिनट के ही पकाएंगे। तो यहाँ पे हम चेक कर लेते हैं। तो आप देख सकते हैं दोस्तों जो मसाला है बहुत ही अच्छे से भुना है। इसमें हम काली मिर्च और लौंग का दरदरा कुटा हुआ मसाला ऐड करेंगे, जो कि बहुत ही अच्छा फ्लेवर देता है। आप ज़रूर ऐड कीजिएगा इसको। अब इसमें हम दो आलू जो हमने उबाले थे उनको हमने छील के इस तरीके से मोटा मोटा तोड़ लिया है दोस्तों, उसको ऐड कर देते हैं हम यहाँ पे। मिक्स करेंगे इसको, एकदम हलवाई स्टाइल छोले बनेंगे दोस्तों। आप वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा।
तो बस यहाँ पे आलू हमने थोड़ी देर के लिए चलाना है इसको। और अब इसमें हम छोले ऐड कर देते हैं दोस्तों। ये गए हमारे छोले। तो आप देख सकते हैं दोस्तों अभी से ही ये कितने टेस्टी लग रहे हैं। दोस्तों ये जो recipe है वाकई एकदम हलवाई स्टाइल है, क्योंकि हलवाई भी इसी तरीके से मसाले को भूनते हैं, तभी जो छोले हैं उनके बहुत ही टेस्टी बनते हैं। और घर पे ज़्यादातर लोग क्या करते हैं कि मसालों को अच्छे से नहीं भूनते हैं तो छोले बिल्कुल भी अच्छे नहीं बनते हैं। तो हमेशा आप ध्यान रखिएगा कि मसाले जो हैं वो अच्छे से भुनने चाहिए। तो इसमें हम पानी ऐड कर देंगे। तो हमने यहाँ पे दो गिलास के लगभग पानी ऐड कर लिया है दोस्तों, और स्वादानुसार नमक ऐड कर देंगे इसमें हम। तो अब दोस्तों इसको हम ढक के पकाएँगे तब तक जब तक कि इसमें उबाल नहीं आ जाता। तो यहाँ पे 10 मिनट ही हुए होंगे दोस्तों, इसमें अच्छे से उबाल आ चुका है, आप देख सकते हैं। और इसकी जो ग्रेवी है वो काफ़ी अच्छी हो चुकी है। तो इसी तरीके से हमें ग्रेवी चाहिए और ठंडे होने पे ये काफ़ी गाढ़े हो जाते हैं, तो इसी तरीके से हमें इनको रखना है दोस्तों। अब इसमें हम हरी मिर्च ऐड कर देंगे, काफ़ी अच्छा फ्लेवर आता है, और कसूरी मेथी और थोड़ा सा हम यहाँ अमचूर पाउडर, और अब इसमें हम थोड़ा सा छोले मसाला भी सबसे लास्ट में ऐड करेंगे। और बस इसके बाद हमें ऐड करना है दोस्तों इसमें बारीक कटा हुआ हरा धनिया, खूब सारा। हरे धनिया के बिना ये जो सब्जी है दोस्तों वो अधूरी लगती है। तो ये हमारे हलवाई स्टाइल छोले तैयार हो चुके हैं। ये देखिए दोस्तों, है ना कितने यमी। तो इनको हम रख लेते हैं यहाँ पे। तो आइए दोस्तों अब हम तैयारी करते हैं पूड़ियों की। तो पूड़ी का जो आटा काफ़ी अच्छा हो चुका था, हमने इसकी लोइयाँ तैयार कर ली हैं और इनको हम बेल लेते हैं छोटा छोटा इस तरीके से। तो इस तरीके से हमें रखना है दोस्तों, इतनी मोटी पूड़ियाँ हमें बेल लेनी है। तो इसी तरीके से सारी पूड़ियाँ हम बेल लेते हैं और इनको हम तल लेते हैं तेल में। तो तेल को पहले अच्छे से गर्म हो जाने देते हैं दोस्तों, उसके बाद पूड़ियों को तलेंगे हम। तो ये देखिए दोस्तों दोनों पूड़ियाँ काफ़ी अच्छी तरीके से फूल चुकी हैं और ये बहुत ही अच्छे से फूल जाती हैं, आपको कोई भी कोशिश करने की ज़रूरत नहीं, ये अपने आप ही फूलेंगी। ये देखिए दोस्तों कितना प्यारा कलर आया है। तो इसी तरीके से आप पूड़ियाँ तैयार कर लीजिए। ये देखिए खस्ता करारी पूड़ियाँ तैयार हो चुकी हैं, आप देख सकते हैं दोस्तों। तो आइए दोस्तों इनको हम सर्व करेंगे। तो ये लीजिए दोस्तों तैयार है हमारा संडे का ब्रेकफास्ट। है ना कितना डिलीशियस, है ना आसान recipe. तो इस recipe को ट्राई कीजिएगा और शेयर ज़रूर कीजिएगा। तो ऐसी ही recipe लेकर हम फिर मिलेंगे, तब तक के लिए thank you.